नवी मुंबई के वाशी में कल एक व्यक्ती की हत्या और एक व्यक्ती की पिटाई करने वाले तीन आरोपियों को नवी मुंबई पुलिस ने मुंबरा से गिरफतार करने में सफलता हासिल की है कल सुबह एक व्यक्ति हाथ में बैग लेकर हूटल किनारा के बाहर खड़ा था तभी उसमें बैग खीचने की कोशिश की उसका हाथ जब मृतक ने विरोध किया तो दोनों आरोपियों ने उस पर चाकू से हमला कर दिया इस बार उसे बचाने आये दूसरे व्यक्ति की पिटाई की इस बार उन में से एक की मौत हो गई और दूसरा घायल हो गया दो हत्यारों सहित गिरफतारियां की गई हैं और उनके मुख्य सर्गनाओं में से एक पुलिस जाँच में पता चला है कि आरोपियों के खिलाफ अन्य पुलिस स्टेशनों में और भी मामले दर्ज है नवी मुंबई पुलिस आगे की जाँच कर रही है इस उनका जगड़ा होके उन्होंने जो वेटर है उसके दोस्त को मारान किया और उसमें जो वेटर है उसकी जान चली गए इस पे इस ऑफिस में पाशी पुलिस्टेशन में और रहने वाले है और तीनों के खिलाफ लगबख चार ओफेंस सभी फिलाल चोड़ी के रेजिस् जादा शिक्षित नहीं है यह तीनों जो आरोपी है यह ऐसी चूटी मुटी च्वरी की घटना को वारता तो जिसके हैं पुछ पूड़ा की क्या होगा है अभी फिलाल इन्विस्टिक्शन शूरू है लेकिन उनकी जो बैक थी उसमें सिर्फ एक टीश्यू पेपर का जो ग होगा और उसने उसके दोस्कों भी बुलाया था उनका उनके साथ जगड़ा हुआ वाले बज़ तर नहीं नहीं यह यहां के रहने वाले भी नहीं है वह मानपुर्स के पास से इदर मुरा के तरफ जाने वाले जा रहे थे तो भीच में यह गटना हुई वह इंविस्टिकेशन में यूज किया जाएगा तर और यह सवाल है कि जो पता नहीं हमको कि पुम्हें किस इंटेंस के नहीं रहा है